आज Raj Kitchen Recipe में बनाएंगे खीरा ककड़ी। खीरा गर्मियों में सबसे ज़्यादा हेल्दी और गर्मियों में ही आता है, सर्दी में थोड़ा मुश्किल मिलता है, पर वो देसी वाला नहीं मिलता है, विदेशी वाला मिलता है, लेकिन मिल जाता है, 12 महीने मिल जाता है आजकल। लेकिन गर्मियों में ये सबसे ज़्यादा फायदा करता है, ठंडा होता है, सबसे ज़्यादा इस पर पानी होता है। इसकी ऐसी मज़ेदार recipe बनाएंगे, आप 2 की जगह 4 रोटी खाएंगे और उंगलियां और प्लेट भी चाट जाएंगे। इसकी बनाएंगे सब्जी। अब एक्चुअली ये खाने में सलाद में तो अच्छा लगता है, लेकिन जब इसकी सब्जी बनाते हैं ना तो इसका स्वाद कसेला सा हो जाता है। वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि जब सब्जी बनाते तो अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको इस बारे में पता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो हमने यहाँ पे लिए 500 ग्राम खीरे, और जैसे हम मार्केट से लाए थे वैसे के वैसे ही हैं, इस पर मिट्टी लगी हुई है। तो आ जाता है पानी, पानी में जाएगा खीरा। वाह क्या बात है। और गर्मी में तो गीला होना बनता है, रगड़ रगड़ के धो लेते हैं। धुल गए, चलिए पानी गया साइड में। अब इनको हमें छीलना है। आप चाहें तो बिना छीले भी बना सकते हैं, लेकिन छील के बनाते हैं। क्या कहते हो आप लोग? छिलके में ही तो मजा है, तो बिना छीले बनाएंगे। इसको यहां से काटना है, बस 30 सेकंड घिसना है। ये देसी घी, जो देसी खीरा होता है उसमें से झाग निकलते हैं, और विदेशी खीरे में ये झाग नहीं निकलेंगे। उनको आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों किया जाता है नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दो ज्ञानी लोग। ये लीजिए, ये वाला पार्ट भी काट देते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे भी घिस के देखते हैं कुछ होएगा क्या। ओहो क्या बात है। ये देखिए, इसे भी काट के अलग कर देना है। इसी तरीके से हमें खीरे घिसने हैं थोड़े से। ये देखिए क्या झाग निकल रहा है, देखिए। और खा के जरूर देखना है, देसी खीरा कड़वा निकलता है। अगर खा के नहीं देखा तो पूरा जो आपकी recipe है खराब हो जाएगी। देखिए ये है देसी खीरा, यहाँ से काट देते हैं, यहाँ से काट लेते हैं थोड़ा सा। और अरे कहाँ जा रहा भाई, ये लीजिए, यहाँ से भी घिस लेते हैं।
ज़्यादा नहीं है, 30 सेकंड दोनों तरफ देने हैं आपको। और ये भी काट देते हैं। 4 खीरे ही चढ़े हैं आधा किलो में। ये देखिए झाग आ गया। अब ये चीज़ मुझे मेरी मम्मा ने सिखाई है। इससे भी जब आप खीरे की सब्जी बनाएंगे ना तो इसका भी फर्क आएगा। ओहो बाप, देसी खीरा बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। चलिए इसे अनहेल्दी बना देते हैं सब्जी बना के। हाँ, क्योंकि सलाद तो सभी खाते हैं, सब्जी बना के खाओ मज़ा आ जाएगा। अरे कहाँ जा रहा भाई, ओ हो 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 हो, क्या झाग निकला है, मज़ा आ गया। ये लीजिए, इसे भी घिस लेते हैं। ये लीजिए, इसे भी काट लेते हैं। ये कट गए, साफ हो गए। अब क्या करना है, अब इन्हें काटना कैसे, पतला नहीं काटना है, मोटा काटना है। तो ऐसे रखेंगे और ये देखिए इतना मोटा काटना है। पतला काट देंगे तो गल जाएंगे, स्वाद नहीं आएगा, फ्लेवर नहीं आएगा, टेस्ट नहीं आएगा, हलवा हो जाएंगे। तो इतना काट लेना है। ये देखिए क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। हाँ, इंग्लिश में से cucumber भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं खीरा ककड़ी को? नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दो, लोगों को नाम पता लग जाएंगे और मुझे भी पता लग जाएगा कि आपके यहाँ क्या बोलते हैं। और देखिए मैं गोल काट रहा हूँ, आप चाहें तो लौकी काटते ना वैसे, आलू काटते वैसे भी काट सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये थोड़ा सा अच्छे से लगेंगे, सुंदर से लगेंगे और सुशील से लगेंगे। जैसे हमारी कढ़ाई रहती है ना हमेशा सुंदर सुशील, वैसे लगेंगे ये। ये लीजिए फाइनल, ये भी कट गया। अब इन्हें डालते हैं एक बार वापस पानी में। एक बार हमने वापस से इन्हें पानी में डाल दिया है। ये पानी में क्यों डालें लास्ट में बताऊंगा। और एक मसाला है जो लास्ट में डालूंगा, अगर वो नहीं डालोगे तो आपके खीरे में स्वाद, मज़ा, फ्लेवर नहीं आएगा, कंफर्म नहीं आएगा। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहें। और प्लेटफॉर्म को कर लेते हैं साफ, पानी पानी हो गया है। और बाकी क्या क्या सामग्री डलने वाली है वो बता देते हैं आपको। इतनी सारी सामग्री, इतनी सारी नहीं है, घर में सबके अवेलेबल होती है, सिर्फ पुदीना आपको लाना पड़ेगा और बाद में हरा धनिया डालेंगे। वो आपके पास नहीं हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और हो तो बहुत ही बढ़िया मज़ा आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे इतनी सी सामग्री चाहिए। हमें चाहिए 3 मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई। यहाँ पर हमें दही चाहिए 250 ग्राम, ये फ्लेवर बढ़ा देगा। और एक जो बताया मैंने आपको कि एक सामग्री जो लास्ट में डालूंगा उसके बिना तो मज़ा ही नहीं आएगा। यहाँ पर हमने 20 किलियाँ ली थी लहसुन की और आधा इंच अदरक लिया था, इसमें कूट लिया है। लहसुन और अदरक कम डालें इस recipe के अंदर, ये बता देता हूँ सीक्रेट। हल्दी लेंगे कम, बिल्कुल 8 से 10 पिंच हल्दी लेंगे। आधा चम्मच जीरा लेंगे। पुदीने पत्ते 15 से 20 पत्ते पत्ते लेने बस। ये देखिए कोमल कोमल पत्ते, और ये फ्लेवर बढ़ा देते हैं। जब ये पुदीना इसमें जाएगा तो क्या स्वाद आएगा। दो तीखी वाली, तीखा बहुत ज़रूरी है इस recipe में। तीखा तीखा नहीं हुआ ना, खीरे मीठे से होते हैं। तो तीखी हरी मिर्च ली है 2, जिन्हें हमने बारीक बारीक काट लिया है। तीखी वाली लाल मिर्च आधा चम्मच लेंगे। ये धनिया ये लेंगे 1 बड़ा चम्मच। कश्मीरी लाल मिर्च लेंगे 1 बड़ा चम्मच। चटकारे के लिए काला नमक 1 छोटा चम्मच और सी सॉल्ट स्वाद अनुसार। यहाँ पर चढ़ा दी है सुंदर और सुशील वाली कढ़ाई। अब डालेंगे 1 बड़ा चम्मच तेल मूंगफली का। ये देख लीजिए, साइज देख लीजिए, ये 4 चम्मच हो गया है। तेल गरम होते ही आधा चम्मच जीरा। आहा क्या बात है, जब ये तड़कता है ना तो मेरा दिल धड़कता है। क्या बात है, मजा आ गया। अब सीधा सिंपल क्या डालेंगे, पुदीने के पत्ते। और कड़ी पत्ते होना तो कड़ी पत्ते भी डाल दें। चलिए आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा, प्याज डाल देते हैं। अगर कड़ी पत्ते हों, और मेरे पेड़ पे मैंने सारे तोड़ लिए हैं पौधे पे से, तो बचे नहीं। अगर आप कड़ी पत्ते हो तो 8-10 कड़ी पत्ते भी डाल दो, मजा आ जाएगा। चलिए क्या करना है, प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ 3 मिनट हाई फ्लेम पे चलाना है रेगुलर, 3 मिनट। आप जो recipe देखते हो ना कि गोल्डन ब्राउन हो गई, बहुत समय जाता है। इस प्याज को गोल्डन ब्राउन करने के लिए मुझे 10 मिनट देने पड़ेंगे। हाई फ्लेम पे करूंगा तो जल जाएगी, मीडियम लो फ्लेम पर 10 मिनट में ये गोल्डन ब्राउन होगी। ये आपको कोई नहीं बताएगा, फिर बोलना मत राज आपने बताया नहीं। ये पूरे 3 मिनट हो गए हैं। अब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, तीखी है ना इसलिए डालना पड़ेगा। इसे भी 1 मिनट चला लेते हैं हाई फ्लेम पर ही। देखिए गैस हाई फ्लेम पर है।
1 मिनट हो गया है मिर्च डाले हुए, हरी मिर्च। गैस को अप कर देना मीडियम लो फ्लेम पर। अब ये जो हमने आयरन के स्रोत में अदरक और लहसुन कूटा था, इसको क्या बोलते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट बताओ। ये डाल देते हैं। नहीं नहीं, आयरन का स्रोत नहीं डालना है, अदरक और लहसुन डालना है। चलिए, और अब इससे भी 1 मिनट मीडियम लो फ्लेम पर चला लेते हैं। ये 1 मिनट हो गया है अदरक लहसुन डाले हुए। अब पानी में से निकाल लिए खीरे, सीधा डायरेक्ट खीरे, cucumber. ककड़ी अलग होती है, खीरा अलग होता है। जैसे खीरा ककड़ी cucumber बोलते हैं, और ककड़ी को क्या बोलते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट बताओ, दोनों में क्या फर्क होता है। अब इसे हम कितना करीब 3 मिनट रेगुलर ऐसे चलाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। पूरे 3 मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पर। गैस को करते हैं मीडियम लो फ्लेम पर। सबसे पहले डाल देते हैं 8 से 10 पिंच हल्दी, थोड़ा सा मिला लेते हैं। आप छिलका उतार के बना सकते हैं, मैंने छिलके सहित बनाया है। सारा जो पावर है छिलके में है, सारे न्यूट्रिशन छिलके में है। ये बात, ये हल्दी मिल गई अच्छे से, कढ़ाई घूम रही है। अब डाल दें इसमें 2 कप पानी और बीच में कर देते हैं सेट। पानी थोड़ा कम लग रहा है, 2 कप नहीं हुआ पूरा। ये लीजिए, पानी हो गया पूरा। पूरे 10 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर ढककर रख देते हैं, जाना कहीं भी नहीं है। अभी हमें काम करना है और तो यहाँ पर ले लेना है हमें दही। दही में हमें डालना है आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और 1 बड़ा चम्मच कश्मीरी, तीखी नहीं होती है, कलर के लिए होती है। ओ तेरी, नमक तो डाला ही नहीं इसमें, वो तो डालना जरूरी है वरना ये गलेंगे कैसे। तो यहाँ हम डाल देते हैं 8 से 10 पिंच। चलिए आधा चम्मच सी सॉल्ट यहीं डाल देते हैं और एक बार मिला देते हैं। लीजिए, अब 10 मिनट के लिए ढक के रखेंगे, लेकिन बीच बीच में चेक जरूर कर लें हर 2-3 मिनट बाद। अब आ जाते हैं वापस यहाँ पर। यहाँ पर हमें डालना है काला नमक 1 छोटा चम्मच और हल्दी 8 से 10 पिंच। ये लीजिए, अब मिला लेते हैं अच्छे से।
ऐसे मिलाने से क्या होगा, दही नहीं फटेगा। अगर आप चलाना भी भूल जाएंगे ना तो दही नहीं फटेगा। अच्छे से इसे फेंट लेना है। हाँ, अभी एक चीज़ बाकी है, वीडियो छोड़ के ना जाए, उसके बिना तो मज़ा नहीं आएगा। मीडियम लो फ्लेम पे हो गए पूरे 10 मिनट। हटा लेते ढक्कन। 2 बार हमने चेक किया था, यानी हिलाया था इसे। ये फाइनली हिला लेते हैं। देखिए खीरों का कलर चेंज हो गया है। और एक खीरा देख लेते हैं, थोड़ी सी कसर रहनी चाहिए। आहा, ये देखिए, ये देखिए गल गया है। और अब इसमें डाल देते हैं हम ये दही। क्या बात है, मजा आ गया। और इसे मिला लेते हैं। अब इसे मिलाते रहेंगे, मिलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। कितना, करीब 5 मिनट रेगुलर चलाना है इसे, रेगुलर 5-6 मिनट इसे रेगुलर चलाना है, चलाते रहेंगे। हाई फ्लेम पर हमने चला लिया इसे 5 मिनट। लात मारने लग गई है ग्रेवी। हरा धनिया 50 से 100 ग्राम बारीक कटा हुआ, क्या बात है। मिला लेते हैं। अभी लास्ट वाली चीज बाकी है तो वीडियो को छोड़ के ना जाएं। गैस को करते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर, और लो फ्लेम पर इसे वापस ढककर रख देते हैं 2 से 3 मिनट के लिए। अब जो सामग्री बाकी है ना लास्ट वाली, वो है ये नींबू। जब भी हम सलाद खाते हैं उसमें नींबू डालते हैं, खीरे में डालें, ककड़ी में डालें, cucumber में डालें, तो ये स्वाद बढ़ा देता है। अगर आपने टमाटर डाल दिए तो आपकी recipe हो जाएगी बिल्कुल ख़राब, फेंकने लायक हो जाएगी, उसमें पितरा जाएगी वो। इसके बारे में आपको पता हो तो यहाँ तक वीडियो देखा तो कमेंट करके जरूर बताओ, क्योंकि मैं एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ। ये डालेंगे ना तो स्वाद लाजवाब हो जाएगा, उंगलियां चाटेंगे, प्लेट भी चाट जाएंगे और बोलेंगे भैया खीरे की recipe बनाओ। तो बस 2 नींबू लेने हैं। यहाँ पर हो गया है हमारे वापस पूरे 2 मिनट। हटा लेते हैं ढक्कन। देखिए कितना मजेदार कलर आ गया है, ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। आहा, मिलाकर जब खीरे के साथ खाएंगे आनंद ही आनंद। अब उससे पहले क्या करना है, गैस को बंद कर देना है, चमचा हटा देना है और 1 मिनट के लिए ढककर रख देना है। 1 मिनट हो गया है, हटाते हैं ढक्कन। आहा हा, मुंह में पानी आ गया। अब कुछ नहीं करना है, नींबू निचोड़ देने इसके अंदर। ये आधा और ये फिर आधा हो गया यानी एक, और फिर आधा यानी हो गया 1.5, ये लीजिए, और फिर आधा ये हो गए 2। तो 2 नींबू निचोड़ देना है, मिला लेना है। आपको recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी दबा के और नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें। मेरे चैनल पर और भी काफ़ी recipe उन्हें देखिए, बनाइए, खिलाइए और तारीफ पाइए, क्योंकि जो मज़ा खिलाने का है ना वो खाने का नहीं है। और फिर लास्ट में बता देता हूँ, खीरे की सब्जी में टमाटर मत डालना।